हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्रप्रदेश के पूर्व डी जी पी और वरतमान में रासवासांसर ब्रजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार विवाद हुआ लेकिन आप पॉलिस के सरवुच पत पर उत्रप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम जो शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था, किस तरह से मुक्तार अंसारी तयार हुआ, किस तरह से आगे एक गैंग बनाई, किस तरह से उसने काम करना शुरू किया। यह उनका गुर्गा था, इसको बदमासी का बड़ा सौक था, तो एक बड़े गैंग लीडर मिल गए उसमें था, उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को ठाकुर रंपस सिंख की हत्या, उनके भतीजे सादू मकनुषी ने किया, डेढ़ विश्वा जमीन पर, और जिसके सिल मर्डर हो गया, उसके भतीजों ने किया, तो 10 अक्टूबर 85 को मकनुषी सिंग को रंपस सिंग के बेटों ने, जिसमें में था, त्रिभूण सिंग और उधर बिजेश सिंग, उसके बाप का मर्डर हुआ था, धौरारा में, एक साहब सिंग होते थे, इन सब लोगों ने मि करके मकनुषी का मर्डर कर दिया, जो में गुरू था मुक्तार अंसारी का, और उसके बाद उस परिवार में गैंगवार चला, इसका नाम तो नहीं आया, लेकिन सबसे सेंसेशनल मर्डर इसने किया था, दो जनवरी 86 को, थाना साहित पूरी छेतन में, जब इसने दो भाई सवाइटा, बिरंदर सिंग बेडा और डाक्टर रामविलास सिंग, जो रंपस सिंग के बेटी थे, उनको मार दिया। फिर मुक्तार ने इनका बेटा रंपस सिंग का हवल्दा राजिंदर सिंग बनारस ट्रेफिक लाइन में तनाब था, उसके गेट पर मारा और उसके बाद साधू सिंग जो था, अब इसका गुरू था मुक्तार का, वो अपना अफजाल अंसारी बिधायग बन चुका था, उसके प्रयास से ये जेल से आगे हास्पिटल में, उनके पत्नी को बच्चा हुआ था, सुबा सुबा एक गाड़ी पहुंचती अमबेस्टर उसमें कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है, और साधू सिंग के उहीं मार दिया, और उसके साधू सिंग के मारने के बाद ये पूरा गैंग पहुंचा मुडियार गाओं में, और वहाँ उसका भाई धामोदर था, उसको मार दिया, एकरमा संकर सी मार दिया, और साहब शिंग ले गया धानापुर वहां दो मार दिया इस तरह से साधू मकनु गैंग समाथ हुआ तो उसकी गैंग की कमान समभा ली मुक्तार अंसारी ने उधर ब्रजेस और त्रिवुन मिल गए थे इन दोनों के गैंगवार में दरजन नहीं हंडर्स में लोग मरे तो इस तरह मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके एक बड़ा बनमास बना अपने भाई अफजाल अंसारी के सायोग से वो 85 में बिधायक बन गया कमडिस पार्टी से अब 93 में अच्छा उसी दोरान 93 में ये चुनाव लड़ना चाहता था और उस समय कासी राम जी ओ मुलायम सिंग्या समझावता किया एक नारा चला मिले मुलायम कासी राम हवा में उड़ गया जैसर राम मुक्तार चाहता था गाजीपूर सदर से चुनाव लड़ना मानवर कासी राम जो जाते थे सबीदिन सिदीकी साब थे जो मुक्तार के साडू लगते थे गाजीपूर में वहीं रुकते थे तमाम जो बड़े बड़े नेता थे बाम सेफ के इसके मुक्तार अफजाल ने सोर्स लगा करके कि गाजी पुर सदर मुक्तार को मिल जाए मुक्तार जेल में था मानवर कासी राम इसके बाद भी टिकट इसको नहीं दिये उन्होंने अपने एक सायोगी बिस्वनात राम मुनीब दलित थे उनको जनरल सीट्षे टिकट दिया 20 नॉम्बर 93 को सुबच चुनाओं के लिए ओट पड़ना था और 19 की रात में 11 बजे बिस्वनात राम मुनीब दलित घर से निकले और दो गाड़ियां आती है मोटरसाइकले और अतर अतर गोली मारती है मारते गया मुकतार अंसारी ने मारवाया क्यों उनको टिकट नहीं मिला तो उचाता था मुझे जितना अरालत में तो एलेक्शन काउंटर मांड हो गया जब काउंटर मांड हो गया और 94 में बाई एले असनात यादों ने हिम्मत नहीं की लड़ने की और उसने तो यहां तक किया जो एसपी गाजीपुर में उसके अंसार काम नहीं करते थे मुकतार रहने नहीं देता था कुछ बड़े सब अच्छे अप्सरतनात हुए मैं कुछ का नाम बता दूं जावी धामट डीजी हुए चार दिन पंदरा दिन जमाल अश्रफ बीस दिन संदीव सालूं के दो माँ अभै संकर चार माँ बिरंदर कुमार अठाइस दिन अभिनास चंद्रा दो माँ अखिल कुमार आज कले एडी जी हैं एक माँ राजे सिरवास्तों ग्यारा दिन एर रवींदर तीन माँ तरुन ग वीके गर्ग चार महीना दो दिन, बैभो कृष्णा दो दिन, दो महीना आठ दिन, आनंद कुलकनड़ी दो महीना दस दिन, रविसंकर शभी एक महीना दो दिन, और जस्वीर सिंग एक दिन, तो मुक्तार ने ये किया, अगर उसके अमसार कोई एस पी नहीं काम करता, तो रहता नहीं पाता था, और उनको रखता तो जिसके अमसार काम करने, और सही बात, इसका काम क्या था अपराद, और जो सिपाही इसने भरती कराए, मैं एक साफ बना चाहता हूँ, कि पोलिटिकल के इलामा, जो इसने भरती कराए, जो फूलिस फोर् तक सामिल थे दो घटनाए बताना चाहूंगा 2004 में मैं आईजिलानाडर होता था संसदी चुनाव हुआ और आईजिलानाडर ही नोडर अफसर होता है हमारे पूरे प्रदेश ने बहुत अच्छा चुनाव हुआ गाजीपुर में चुनाव होता था मुक्तार ने दहसत फैलान मंचे से मार सकते थे एक से तालिस से फिर दिन में करीब एक वजय मैं बैठा कंट्रोल रूम में देख रहा था वहां पर एक अवलेस राय थे मनुसिनाजी के गाउं के असपास के उनको यह के शेयों बूत पर बाहर यह के से तालिस फैदना दन इसके जितने गुर्गे अत अब तक मुक्तार अपना काम कर चुका था और यह 2004 में यह सांसद बन गे मैंने रेकमंट किया था यह गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मांड कर दिया जाए लेकिन मुलाहिम सिंग की सरकार थी तो इस तरह से दूसरा कहना चाहूंगा एक लाइट मेशिन गन का पकरन हु इसने लाइट मेशिन गन मंगवाई और जिससे कि क्रशनार नंद राय को 500 मीटर रेंज से मार दिया जाए पाउर फुले पन होता हमारा इंफेंटरी का उसके बाद चो 600 गोली पर मिनेट फायर करती है इसका गनार था मुननर यादो उसके माध्यम से उसने बाबुलाल जिसको मनमोहन सिंह सरकार आते ही उसको खतम किया गया तुस्टी करण की राजनीत में तो पोटा का मुकदमा कायम हो गया है और उसमें मुननर यादो मुक्तार अंसारी बाबुलाल यादो उसके बाद जैसे पहाड़ तूट पड़ा हो और मुलाहिम सिंह जीने अपना एड परेज़क्यूशन के लिए सासन में आया माने मुलाहिम सिंह जीने मुक्तार अंसारी को परेज़क्यूट नहीं होने दिया परमिशन नहीं दिया मुननर यादो और बावुलाल यादो को ददद साल गिसे जाए होती सारी पॉलिटिकल पार्टी चाहिए वो अखले शादव हों शिपालिया दव हों या आने जो दल हों कॉंग्रेस के निता हों वो सब जो है वो कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं इस मौत के पीछे कोई ना कोई विवाद है इसकी जाच होनी चाहिए क्योंकि कुछ खुद आप पु जिसमें बहुत सीनियर डाक्टर नहीं कि लोकल डाक्टर मक्क कर लिये हों और किया गया क्या पाया गया हार्ट अटेक प्योर हार्ट अटेक उसके बावजूदी मेस्टर इंक्वारी ओर है एस इस इपना कर कि पूलिस तो कर रही है यह जो पार्टियां यही तो लाभानु आते थे कि रास्ते में कहीं इसको गाड़ी न पलट दी जाए अतिक अहमत के बारे में अखलेस नहीं कहा था गाड़ी न पलट दी जाए लेकिन अखलेस यादों कांग्रेस नहीं देखेंगे तृष्णा रंदार की पतनी पर क्या भी था जो इसने धरजनों माडर किया में वो आ चुका है जाच हो रहा है इन्वस्टिगेशन हो रहा है इसमें कोई सिवियाई जाच की जरूत नहीं है यह किवल वही लोग हैं जो उससे जो ओट बैंग के सौधागर हैं और कांग्रेस तो वही है जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी और समाजबादी प पाल के हत्या कांड हुई दिन दाड़े ओभी एक संताली चली थी तो उन्होंने क्लियर कट क्लींचिट दिया कि अतिही कामद असरप का कोई रूल नहीं है एक फोटो वाइरल हुई थी अतिही के घर जाकर उसके कुत्ते से हाथ मिला रहे थे मानने मुला हैं सिंग जी और को के सिवियाई में गया अभी 29 मार्च को चे को सजा हो गई आजम कारवास हती ही कामद वो होती उनको सजा होती तो कांगरे में से कहा समाजबादी पार्टी तो बदमासों को पालने वाली जितने बड़े बदमास उत्रप्र देश के उसको समाजबादी पाला इतने नहीं चंबल के ढकायद चेहो निर्वो गुजर हो ददुआ ठोकिया हो मैंने का नहीं ददुआ के बाई और उसके भाई और उसके बेटा और भाईयों को मलाइम सिंज ने समाजबादी में उस समय दिया जब ददुआ पर सात लाग का इनाम था फरार था तो इवन एलक्षन जब समाजबाते थे तो चंबल के ढकायद फरमान जारी करते थे समाजबादी पार्डी कोश्म देते थे निर्वेग उजर इतना वह पापुलर हो गया था मीडिया चली जाती थी तो काता था मैं तो समाजबादी पार्डी का हीरो हूं उसका फरमान जारी का करते थे बूत कैप पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं और हजारों करोड की संपत्यां अपराद से कमाई की अटाइच कर ली गई हैं तो ये जोगी राज है मोदी राज है इसमें जीरो टालरेंस है और ये आज इस्तिती ये बनी है तब उत्तर प्रदेश में 40 की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा जोगिया दितनात का होगा तो उत्तर प्रदेश प्लिस के पूर सबसे बड़े श्रड़कारी डीजी पी रहे यूपी एस्टी एफ के चीफ रहे और पूरा उस समय मुक्तार अंसारी के शुरुआती दिन से लेकर और मौत तक की किस तरह से मुक्तार अंसारी ने पूरा अपना गैंग तयार किया किस तरह से काम किया किस तरह से राजनेताओं की सहप आकर राजनीत में बड़ा एक मुकाम हासिल किया उन सब बाताओं के बारे में ब्रिजलाल जी ने जानकरी दी केमरप्रसन संजी बर्मा के साथ पवन गौड नपक इटीन दिल्ली